प्रदेश की मुख्यमंत्री योगी आधितनाथ ने जिले के बियाडी मीटकल कॉलेज में 45 वर्ष से अधिक आयूवर के लोगों का कोविट टीका करल के कारिका निरिक्षड किया और वेवस्थाओं का जैजा लिया निरिक्षड के पस्षाथ मुख्यमंत्री योगी आधितनाथ ने बियाडी मीटकल कॉलेज में COVID-19 प्रबंधन से संबंधित गोरकपुर और बस्ती मंडल की समिक्षा की और निर्देश दिये कि कोरोना संक्रमण को प्रते एक दशा में नियंत्रित करने के लिए निग्रानी समीतिया और आराटी की संख्या बढ़ाई जाए मुख्यमंत्री योगी आदितनाथ ने कहा कि ओक्सीजन की ओडिट हरहाल में कराई जाए तथा यह सुनशित हो कि इसका वेस्टिज ना हो पाए हॉस्पीटल में ओक्सीजन ओडिट कराया जाना नितांत आवश्यक है कहीं भी ओक्सीजन की काला बजारी नहीं होनी चाहिए इसकी जाज की जाया और पकड़े जाने पर दोशी के विरुद्ध करी कारवाई सुनिक्षित की जाया मुख्यमंत्रियोगी आदितनात ने गोरकपुर के अलावा दोनों मनलों के अन जनपदों के जिलादीकारियों से वर्चुल बैठक कर जनपदवार कोविड-19 प्रबंधन की वरस्तत जानकारी प्राप्त करते हुए निर्देश दिया कि निगरानी समितियों की संख्या 3-4 गुना तक बढ़ाई जाये उन्होंने कहा कि सरकार संसाधन उपलब्द करा रही है मेटकल किट निगरानी समितियों के माध्यम से विस्तरित कराया जाये तथा उसका सत्यापन भी कराया जाये मेटकल किट की पर्याप्त दवा हर जनपत में उपलब्द कराई गई है उन्होंने कहा कि एम्बूलन्स 108 का 75 प्रतीशत प्रियोग कोविड-19 में किया जाये और आराजी को वहान उपलब्द कराये जाये कोविड प्रबंधन कार में लापरवाहिच हमें नहीं होगी शत प्रतीशत कॉंटेक्ट ट्रसिंग कराई जाये मुख्यमंत्री योगी अधितनात ने कहा कि यदि समय पर मरीज को सुविधा दी जाये तो निश्चित वा अरोगिता को प्राप्त करेगा उन्होंने कहा कि रोग को छिपाया ना जाये अगर बिमारी है तो उसका उप्च आने पर शिग्र मेटकल के उसे उपलब्द करा दिया जाये उन्होंने कहा कि यदि कार प्रबंधन टीम भावना से किया जाये तो निश्चित रूप से सत प्रतीशत सफलता मिलेगी उन्होंने आगे कहा कि करोना कर्फ्यू का कडाई से पालन कराया जाये और प्राइविट अस्पतालों एंबुलन्स का रेट निर्धारित किया जाये यदि कहीं इनके द्वारा मनमानी रेट लिया जाता है तो उनकी विरुध कडिक कारवाई सुनिश्चित की जाये मुख्यमंत्री ने यह भी कहा कि कोविड अस्पतालों में CCTV कैमरे लगाये जाये हर जनपत में प्रती दिन 24 घंटे के अंदर पॉजिटिव डिकवरी एक्टिव केस आदि की समिक्षा की जाये और होम आइसोलेशन के कोविड मरीजों के साथ समवाद इस्थापित किये जाय और विधान सभावार होम आइसोलेट मरीजों की सूची वा मोबाइल नंबर सांसत विधायक को भी उपलब्द कराया जाये ताकि वे उनसे समवाद इस्थापित कर सके उन्होंने कहा कि हर कोविड और हस्पीटल में मरीजों के संबन में जानकारी उनके परिजनों की जरूर दी जाये मुखी मंतरी ने कहा कि खाद्यान वित्रड कार की निगरानी हे तू एक नूडल अधिकारी नामित करें गेहूं क्रे केंद्रों को सोशल डिस्टेंसिंग कोविड प्रोटोकॉल के तहत के साथ संचालित किया जाये तथा गो आश्रे अस्थल पर चारे आदे की वेवस्था मुखी मंतरी स्वक्षिता संट्राइजेशन एवां फॉगिंग कारे को एक अभिहान के रूप में संचालित करने तथा इस कार हे तू नूडल अधिकारी नामित करने के निर्देश देते हुए कहा कि यह अभिहान कोविड के साथ ही बरसात में इंसिफलाइटिस से सिद्ध होगा उन्होंने कहा कि कंटेंट्मेंट जोन में सकती की जाए केवल मेटकल स्वक्षिता सेंट्राइजेशन फॉगिंग डोर स्ट्राइब डिलीवरी की अनुमती होगी मुख्यमंत्री ने कहा कि सावधानी वा सतर्कता कोविड से बचाओ का सर्वोश्तम उपाय है बेट की संख्या बढ़ाने तथा शाषन के नियमों का पूडता अनुपालन करने और पीकु को क्रियाशील रखने के निर्देश दिये मुख्यमंत्री ने कहा कि शाषन इस्तर पर ऑक्सीजन की उपलब्धता, रेम डिसीवर इंजेक्शन, होम आइसूलेशन, स्वच्छता संट्राइजेशन, फौगिंग आदिक कार्यों की वेवस्ता निगरानी संबंधी समितिया गठित की गई है मुख्यमंत्री ने बताये कि 30 अप्रेल तक प्रदेश में 3,10,000 अक्टिव केस थे और आज 10 मई को 2,25,000 अक्टिव केस है, 88,000 अक्टिव केस कम हुआ है इस बारे में मंडला युक्त जैंत नलिकल ने गोरकपूर मंडल में कोविट प्रवंधन के संबंध में वरस्त जानकारी दी इस अफसर पर जिला अधिकारी के विजंद्र पांडियान ने बताया कि जनपत में पॉजिटिव रेट, आराची, निगरानी समितियां, होम आइसूलेशन, ICC में टेलिफोन, संख्या, एम्बूलन्स आधी बढ़ा दी गई है मरीजों को बेहतर सुविधा मुया कराई जा रही है, इस संबंध में गुरपूर निउस से बात करते हुए, मुख्यमंत्री योगी आधित नात ने कहा एम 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 एमागी आधिता है आपका वेक्षिन तक लिया? आपका वेक्षिन तक लेख्पाidan वेक्षिन का वेक्षिन तक लिए झाइं है कर ऑुटार versão?" झाल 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 परोना में हमारी के सेकिंड वेब का मुकाबला कर रहा है आधरिये प्रधानमंत्री जी के मार्क तर्शन में पुरे देश के अंदर करोना के खिलाब बड़ी मजबूती के साथ एक अभ्यान चम्ला है और उसके अपिक्सित प्रणाम भी प्राप्त हो रहे है उत्तर प्रदेश जो देश की आवादी की दिश्य सबसे बड़ा प्रदेश है उत्तर प्रदेश करोना की सेकंड वेब के खिलाब मजबूती के साथ लड़ रहा है प्रदेश के इंदर अर्ली इन अग्रेग्रिसीब केंपेंड का प्रणाम आज सामने आ रहा है जिसमें हम लोगों ने ट्रेस टेस्ट एंड ट्रीक को ध्यान में रख करके ब्रहत पैमाने पे भ्यान चलाए है रुसके बहुत अपकिक्सी प्रणाम सामने आये है पिछले दस दिनों के अंदर उत्तर प्रदेश के अंदर 85,000 से अधिक एक्टिब केस कम है उत्तर प्रदेश के अंदर 30 अप्रेल 2021 को 3,10,000 एक्टिब केस थे आज प्रातर 10 मई पो जो रिपोर्ट हमारे सामने आई है इसमें 2,25,000 एक्टिब केस वर्तमान में उत्तर प्रदेश के अंदर थे फर्स्ट वेप का मुकाबला उत्तर प्रदेश ने बहतर दरीके से किया था और उसके बहतर प्रणाम भी सामने आये थे सेकिन्ड वेप में भी उत्तर प्रदेश उसी प्रवंदन के साथ काम कर रही है आप याद करिए जब पिछली बार मैं यहाँ पर सुपरस्पेसलिटी ब्लाग को कोविड हास्पिटल के रूप में गाटन करनी के लिए आया था उस समय बहुत सारे लोगे कहते थे जब इतने पेसेंट में इतने बेड का यह हॉस्पिटल बनाने क्या उसकता क्या यह 500 बेड का डेडिकेड़ कोविड हास्पिटल हम लोगों ने उस समय हां पर बनाया था और बीच में तो यह भी बात आने लगे एक साब इसको बंद कर देना चाहिए तो हम लोगों ने का नहीं बंद नहीं करना है देश के अंदर अन्ने राज्यों में और दुनिया के तमाम अन्ने देशों में जो इस्तिती है उसको देखते वे हमें इसको आगे बढ़ाना होगा आपने देखा होगा बोरकपुर और पुर्गी उत्तरब्रदेश के हजारों लोगों के जीवन को बचाने में इस डेडिकेड़ कोविड हॉस्पिटल ने हमारे यहां के चिकितसकों ने घर्त वरकर्स ने बहुत बड़ी भूमिका का मिर्मुहन किया ऐसे ही पुर्देश के अंदर अलग अलग जनकदों में भी इस्तिती है इसको लेकर के बहुत उसके साथ वे कारिक्टरम हम लोग आगे बढ़ा रहे हैं आसंका थी देश और दुनिया के तमाम एक्सपर्ट इस बात को कहते थे कि उत्तरफदेश में पांच से दस मई के बीच में एक लाग केस पड़ड़े आएंगे लेकिन ट्रेस ट्रेस्ट एंड टीट के जिस अग्रिसिव अभ्यान को लेकर के हम लोग चड़े उस अभ्यान का प्रणाम है कि आज प्रदेश के अंदर 21,000 पॉसिटिग केस आएंगे कल 23,000 थे यह लगातार इसमें गिरावट है एक ट्रेंड की तरह बें जा रहा है यानि हमारा जो करोना के खिलाब रणीती है वो सखलता के साथ आगे बढ़ रही है और इसलिए हम लोगों ने प्रदेश के अंदर करोना करफ्यू के साथ निगरानी समितियों और आरार्टी को एक विसेश अभियान के साथ जोड़ा है हर गड़ाम पंचैत में निगरानी समिति निगरानी समिति स्क्रीनिंग का काम करे जिन लोगों को जो लक्षण युक्त है या संदिक्द है उनको वहाँ पे मेडिकल के टुपलब्द करवाएं और आरार्टी को ततकाव सुचना दे हैं आरार्टी चाकर के उनका एंटिजन टेस्ट कर लें एंटिजन टेस्ट के साथ ही वहाँ पर ये ब्योस्ता देख लेना कि अगर उस परिवार के पास उस ब्यक्ति के पास अपने घर में होम आईशुलेशन की शुविधा है तो उसे होम आईशुलेट करने जिसमें सेपरेट रूम सेपरेट ट्वालेट है तो हम आईशुलेट की वहाँ पर करना नहीं तो गाओं में ही एक कॉरंटीन सेंटर बना करके उन्हें गाओं में निगरानी सिमिति की देख रेक में उनकी वहाँ पर रहने खाने की सारी सुविधा देना डॉक्टर का अब्जेर्विशन हो इन चीजों को लेकर के गिरंतर एक अभ्यान चलना है और इस अभ्यान में जितनी जवकी हम हर पेसेंट को दवाव लब्द करवा लें उतना ही मृतुदर कम होगा और यह अभ्यान इसी रूप में प्रदेश के अंदर हम लोगों ने प्रारंब किया है एक सब्तात के अभ्यान चलेगा दूसरा जो आसंका व्यक्त की गई है यानि इसके लिए तो टेस्ट की ब्योस्ता आथ उत्तर प्रदेश देश के अंदर सरवाधिक टेस्ट करने वाला प्रदेश है प्रदेश दिन सवाद दो लाग से लेकर के धाई लाग तक के टेस्ट प्रदेश के अंदर वो रहे है जहां पर पॉजिटिविटी जादा है वहां पर टेस्ट बढ़ाने के लिए उन जन्पवों से लगातार कहा जा रहा है फर्स्ट वेट जब आये थी तो फर्स्ट वेट मैं हमारे पास जो सबसे दिक केस आये थे वो आये थे 68,000 एक्टिब केस 68,000 तक थे एक दिन में केस आने की संख्या थी 37,500 लेकिन सेकेंड वेट कितनी तीब रहा पेसी से अन्मान कर सकते हैं कि हमारे पास एक दिन में चो केस सबस्वादी केस आये थे जो भी सप्रेल को आये थे वो केस थे 38,000 पच्पन और 30 अप्रेल तक पहुंसते पहुंसते एक पीक पर था तब हमारे पास एक्टिब केस थे प्रदेश में 3,10,000 यानि कई गुना 67,000 की तुन्ना में अगर आप देखेंगे तो ये कई गुना ज्यादा है ऐसे इस 7,000 की तुन्ना में आप 38,000 को देखेंगे तो ये पांच गुना से ज्यादा आ जाता है ये जो स्पीड है इसी में इतने ही तेजी के साथ ऑक्षिजन के आपूर्ती की भी मांग होई हम अबाहरी हैं अगरने प्रधान मंत्री जी के भारत सरकार के कि पहली बार देश के अंदर ऑक्षिजन केले वाई सेना के बिमानों का उप्योग किया गया अग्षिजन एक्सप्रेस सली है हम राज्य के अंदर जब प्रधेश के अंदर कोविट की फर्स्ट वेब थी तब हमारी ऑक्षिजन की आपूर्ती प्रधेश के अंदर उसमें राज्य सरकार को कुछ भी नहीं करना होता था उससे अग्रीमेंट के इंसार उक्षिजन मिलता था या फिर जंबो सिलेंडर से या उन्होंने एर सेपरेटर यूनिट लगाए थे उसके मात्यम से उनका काम चलता था लेकिन अचानक oxygen की डिमांड प्रादम हुए फस्ट वेब में 300-300 मिट्टिक तन oxygen की खपत उत्तर प्रदेश में थी और कल हम लोगोंने 1000 मिट्टिक तन से जादा की oxygen की आपूरती प्रदेश में की है जिसमें हम लोगोंने Y-Shenna के बिमानों का उप्योग करते वे यहां से खाली टेंकर भेजे वहां से oxygen एक्सप्रेस के मात्यम से liquid medical oxygen हॉस्पिटल और medical संस्तान में हरे एक जनपद में पहुचाने का कारी किया यहां पर गोरगपूर में भी गोरगपूर और भस्ति कमिस्टनरी के लिए liquid medical oxygen की आपूरती टेंकर के मात्यम से भी और oxygen एक्सप्रेस के मात्यम से भी यहां पर आपूरती करनी की ब्योस्ता की गई है गोरगपूर में चोंकि यहां पूर्वी उत्तर प्रदेश का स्वास्ते सेवा का एक प्रमुकेंद्र है उत्तर और पस्षिन बिहार की भी एक बड़ी आवादी गोरगपूर में स्वास्ते सुद्धाओं के लिए आती है उसको ध्यान में रखते बे अब तक यहां पर जितने बेट्स थे उनको और सुद्धायुक्त बनाने के लिए ब्यार्डी मेडिकल कॉलेज में भी oxygen की आपूरती बढ़ाने के साथ ही यहां पर बेड्स की संख्या बढ़ाने के लिए ventilator उपलब्द कराए गया है और अभी मैं एम्स में जा रहा हूँ एम्स में बोईंग के मात्यम से तो अंतराश्टियर बिमानन कंपनी है उसके मात्यम से CSR के मत से 200 बेड़ता एक dedicated covid hospital ventilator यूपत वहां पर उपलब्द क्या जा रहा है उसमें वे manpower उपलब्द कराएंगे साथ साथ state government ही उपलब्द कराएगी oxygen के आपूरती state government उनको वहां पर उपलब्द कराएगी fire safety electric safety और security की विवास्ता state government उसमें करवाएगी इन सभी कार्यों के साथ इन कारेकरमों को मागे बढ़ा रहे हैं करोना महामारी के खिलाब जो हमारा सबसे बड़ास्तर है वहा है परदेश के अंदर करोना महामारी और देश के अंदर दुनिया के अंदर भी वह सुरक्षा कबच हमें vaccine दे सकता है देश के वैज्यानिकों का हम वैजनेंदन करते हैं कि उन्होंने प्रदान मंत्री जी के मार्ग दस्व में दो सुदेशी vaccine देश को दी है और vaccination का कारेकरम सफ़ता पुर्वक चल्दा है उतर प्रदेश के अंदर अब तक vaccination में 1 करोड 40 लाग के आसपास लोगों को हम लोग vaccine दे चुके है जिसमें 1 करोड 38 लाग से ज़्यादा 45 पलस से टुड़ेवी लोग है और 1 लाग से ज़्यादा हम लोगों ने अब तक 18 पलस लोगों को 18 से 44 के बीच के लोगों को भी vaccine दिया है आज से हम लोगों ने प्रदेश के अंदर vaccine के कारिक्टरम को और तेजी की है 4000 से दिक सेंटर में हमारे 45 पलस से टुड़ेवे लोगों को vaccine दिया जा रहा है 18 पलस के लिए 18 से 44 के बीच की आयूवर्ग के लोगों के लिए आज 11 जनपत के 200 से दिक केंदरों में vaccine उपलब्द करवाने की कारवाई प्रारम होई है यह vaccine सुरक्सा कवच हर एक बेक्टि को दे सकता है और यह vaccine हर एक बेक्टि को बिना भेदवाव की निसुल्क उपलब्द कराने का कारे 18 से 44 के बीच में प्रदेश सरकार और 45 पलस के लिए भारत सरकार के मातिम से निसुल्क उपलब्द हो रही है और इसको हम निसुल्क उपलब्द करवा रहे हैं प्रदेश प्रति को आपके मातिम से मेरी जनता से एपील है कि यह महामारी है यह महामारी को हम सामने फ्लून समझने की भूल न करे बचाओ ही बिमारी में सरोत्तम उपाय है और बचाओ के लिए हम लोगों को एक करोना के जो प्रोटोकल तैक की गए हाई रिस्क काटेगरी से जुड़े वे जित्ते भी लोग हैं वे अनाउस्य गुरूप से पहार में निकले वे घर में रहें घर में भी मास्क का इस्तमाल करें जिसमें साल साल से उपर के लोग दस वर्ष से कम के बच्चे गरवती में लाएं कम्यूनिटी के लोग एक एक से दिक विमारीों से गरसित लोग वे सबी लोग इसमें पूरी सतरक्ता परते हैं एक एक बच्चे का जीवन किम्ती है किसी भी अस्तर पर लापरवाही नहों दूसरा अगर किसी को बाहर निकलना ही है तो सामान्य लोग हैं तो वे लोग भी मास्क का इस्तमाल जरूर करें कोई चीज का लेंदेन करें गलफ से जरूर पहनें इसके लाबा अनावस्यक भीड न लगा है दो गज की दूरी का पालन करें अगर इन सभी नियमों का पालन करते बे अर्व्यक्ति सासन के द्वारा निर्धारित नियमों के साथ जुड़ता है तो ना केवल स्वेम को सुरक्सा प्रदान करता है बलकि समाज को भी वह सुरक्सा प्रदान करने में अपना अमुल्य युगदान दे रहा है और मेरी अपील होगी कि ये समय लापरवाहिय का कतई नहीं है किसी भी अस्तर पर नहीं है आज मैं इसलिए बोरक्पुर और बस्ती कमिस्तनरी की समिक्सा बैठक के माजन से मैंने यहाँ पर प्रसासन को भी जो आउस्ट कारवाहिक की जानी चाहिए अलग-अस्तर पर कुछ जगों पर अच्छा काम हुआ है कुछ जगों पर अभी और बहतर करने की बुझाय से उसका और बहतर करने के लिए उन्हें कहा गया है साथ-साथ जन प्रतिमिद्यों का स्योग किसकी सस्तर पर हम बचाओ के साथ कर सकते हैं इस पर भी एक विस्तित चर्चा यहाँ पर हुई है अभी मैं एमस में जा रहा हूँ जहां पर हमें 200 बेट का एक डेडिकेटट कोविड हॉस्पिडल वेंटिलेटर यूप्त हॉस्पिटल की मिर्मान की कारवाई वहाँ पर प्रारम होनी है और बहुत सीगर यह गोरकपुर को संगठन को सभ्यान के साथ जुड़ करके लोगों के जीवन को घचाने में अपना यूगदान दे रहे हैं उन सब के मनोबल को हम बढ़ाने में अपना यूगदान दे धन्यवाद